नमस्कार, CineMahaul में आपका स्वागत है। मैं अजय ब्रह्मात्मज। आज मैं आपसे कुछ ऐसा शेयर करने जा रहा हूं जिसके बारे में पिछले कुछ महीनों से बहुत गर्मा-गर्म चर्चा चल रही है और ऐसा माना जा रहा है कि इसने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को प्रभावित किया है। हालांकि मैं इसको पूरी तरह से नहीं मानता और मैं जानता हूं कि इसके पीछे कौन सी शक्तियां काम कर रही हैं। मैं शुरू से इस बात को दोहरा रहा हूं, बार-बार कह रहा हूं कि कैसे राइट विंग के लोगों और सुशांत सिंह राजपूत के आत्महत्या के बाद यह पूरा मामला उठा है और किस तरीके से हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को बदनाम करने की कोशिश होती रही है, उसी का परिणाम, उसी का ये नया रूप था बॉयकॉट बॉलीवुड। तो आज मैं आपसे बॉयकॉट बॉलीवुड का सच जाहिर करूंगा और यह पूरी रिपोर्ट मैंने जॉयजीत पाल ट्विटर पर हैं और उन्होंने एक ट्विटर थ्रेड चलाया जहां उन्होंने शोध के आधार पर, गवेषणा के आधार पर कुछ तथ्यात्मक जानकारियां दी हैं। उन्हीं तथ्यात्मक जानकारियों के आधार पर मैं आज आपसे ये सारी चीज़ें शेयर कर रहा हूं। आप दर्शक हैं, आप हिंदी फिल्में पसंद करते हैं, हो सकता है इस पूरे बहिष्कार के अभियान में आप नापसंद करने लगे हों, लेकिन अगर सच्चाई से आप वाकिफ होंगे, सच जानेंगे, तो आप फैसला ले सकेंगे कि क्या आप भी बहकावे में आ गए या फिर आपने सोच समझकर दक्षिणपंथी अभियान का समर्थन किया, या आपको आत्ममंथन करना होगा कि आखिर आप किस तरफ हैं, सिनेमा की तरफ हैं या सिनेमा के विरोध में हैं। तो मैं इसकी शुरुआत करता हूं। मैंने उन्हीं के ट्वीट थ्रेड से कुछ तथ्य जुटाए हैं, उन्हीं के ट्वीट थ्रेड को पढ़ा है गंभीरता से, उसमें से कुछ आंकड़े लिए हैं, उसमें से कुछ तस्वीरें ली हैं, ग्राफिक लिए हैं और फिर मैं आपसे ये सब कुछ शेयर कर रहा हूं। जॉयजीत पाल ने पूरा ट्वीट थ्रेड चलाया कुछ दिनों पहले और इसकी पूरी जानकारी दी है। मुझे इस थ्रेड की जानकारी स्वरा भास्कर के ट्वीट से मिली। स्वरा भास्कर ने उसे शेयर किया था, मैं खुद वहां गया, मैंने भी उसे शेयर किया और कई लोगों को इसके बारे में बताया। निश्चित रूप से इस थ्रेड को पढ़ने के बाद आप भी क्लियर होंगे कि क्या ये सच्चाई है।
मैं उस ट्वीट थ्रेड का लिंक भी नीचे में डाल दूंगा, डिटेल में रहेगा, जहां आप जाके खुद पढ़ सकते हैं। जॉयजीत पाल जॉयजीत पाल ने बहुत विस्तार से ट्विटर के आधार पर ट्वीट पर चले हुए तमाम अभियानों को समेटते हुए, टिप्पणियों को समेटते हुए, पोस्ट को समेटते हुए ये पूरा निष्कर्ष निकाला है और हमारे सामने पेश किया है। मैं उन्हें धन्यवाद देता हूं, उनकी इस मेहनत को धन्यवाद देता हूं और उनकी तारीफ करता हूं। चूंकि यह पूरा मामला तथ्यात्मक है, इसलिए मैंने जो नोट किया है उस पर मेरी नज़र बार बार पड़ेगी और मैं बार बार पढ़ के आपको बताऊंगा। सबसे पहला ट्वीट जो वे करते हैं उसमें लिखते हैं कि इसे राइट विंग इन्फ्लुएंसर ने स्टार्ट किया। राइट विंग इन्फ्लुएंसर मतलब भाजपा समर्थक दक्षिणपंथी सोच के इन्फ्लुएंसर जो सोशल मीडिया पर एक्टिव है, उन लोगों ने इसे चलाना शुरू किया। एक बार जब यह चलन में आया तो सुशांत सिंह राजपूत के प्रशंसक जो काफ़ी सक्रिय हैं सोशल मीडिया पर, उन्होंने इसे ट्रेंड किया, इसे आगे बढ़ाया। इस पूरे अभियान में दक्षिण भारतीय सिनेमा को हमेशा श्रेष्ठ बताया गया। जॉयजीत पाल लिखते हैं, चौदह लाख अड़तीस हजार दो सौ इक्कीस ट्वीट हुए कुल, और इसे ट्वीट करने वालों की संख्या थी एक लाख सड़सठ हजार तेरह। मुख्य रूप से एक अगस्त से 22 सितंबर के बीच यह अभियान चला है ट्विटर पर। वे बताते हैं कि 336 ट्विटर हैंडल ने 1000 से अधिक बार बॉयकॉट बॉलीवुड को ट्वीट किया है। मुख्य रूप से यह पूरा अभियान बड़े बजट की फिल्मों, फिल्म रिलीज के पहले किया गया और आप यह भी गौर करेंगे कि इसमें दक्षिण भारतीय फिल्मों को कभी निशाना नहीं बनाया गया। एक लाइगर है जिसमें थोड़ी चर्चा की गई, थोड़ा निशाना बनाया गया उसे, लेकिन इसकी वजह यह होगी कि इस फिल्म के निर्माता करण जौहर थे, विक्रम देवराकोंडा इसमें हीरो थे जो दक्षिण के हैं। इस मंडली ने, बॉयकॉट बॉलीवुड मंडली ने गूगल और आईएमडीबी पर भी जाकर फिल्मों की रेटिंग को कम करने की कोशिश की, वहां वोटिंग ऐसी की, उसको कम पॉइंट दिए ताकि उसकी रेटिंग घटकर नीचे आ जाए और यह परसेप्शन बने कि ये फिल्में दर्शक पसंद नहीं कर रहे हैं। एक लाख सड़सठ हजार नौ सौ नवासी जो ट्विटर हैंडल थे जहां से सारे ट्वीट हो रहे थे, उसमें से जॉयजीत पाल के अनुसार बारह हजार आठ सौ नवासी घोस्ट ट्विटर हैंडल थे जिनके जीरो फॉलोअर्स थे। आप सोच सकते हैं कि ये बनाए गए होंगे और इस अभियान में उन्हें शामिल किया गया होगा। घोस्ट अकाउंट से 100 से अधिक ट्वीट हुए हैं, है ना मजेदार बात। उनमें से कुछ ने तो हजार हजार बार ट्वीट किया है। पूरे अभियान को देखने से लगता है कि वे किसी मर्सनरी की तरह काम कर रहे थे।
या बॉट की तरह काम कर रहे थे। बॉट सोशल मीडिया का शब्द है जहां कुछ लोग संगठित होकर कोई काम करते हैं। जॉयजीत पाल बताते हैं कि सभी घोस्ट अकाउंट सिर्फ पिछले दो सालों में बनाए गए थे, सिर्फ एक को छोड़कर। एक अकाउंट घोस्ट अकाउंट पहले से चला आ रहा था, बाकी सारे अकाउंट पिछले दो सालों में बनाए गए। यह भी तथ्य सामने आया कि पिछले एक महीने में यह अकाउंट सबसे ज्यादा बने, यानी कि ब्रह्मास्त्र रिलीज होने के समय या लाल सिंह चड्ढा रिलीज होने के समय। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म काफी एक्टिव थे, उन्होंने इनमें से कुछ अकाउंट जिसके बारे में उन्हें शक हुआ उसको रद्द भी किया, उसे बंद भी किया, उसे प्रतिबंधित भी किया, लेकिन यह अभियान फिर भी चलता रहा। इन्फ्लुएंसर ने सबसे ज्यादा बॉयकॉट बॉलीवुड को प्रचारित किया और उसके बाद उनके फॉलोअर्स आए और ऐसे घोस्ट अकाउंट से लोग आए जो एक्टिव हुए। पूरे अभियान में बॉलीवुड विरोधी भावना काम करती रही है। मैं कई बार कह चुका हूं कि बॉलीवुड के विरोध की भावना को भड़काया गया है और उसे आगे बढ़ाया गया है और एक जो विरोध की भावना चल रही है उसमें बार-बार उस आग में बार-बार घी डालने का काम करती रही है दक्षिणपंथी शक्तियां। आप हंसिएगा नहीं, इसमें सुदर्शन टीवी काफी एक्टिव रहा है। इसमें जो परिचित राजनीतिज्ञ हैं वे इस अभियान से दूर रहे, लेकिन भाजपा समर्थक और भाजपा के कई गणमान्य व्यक्ति, कई मशहूर व्यक्ति इसमें शामिल हुए, जिसमें विश्व हिंदू परिषद की साध्वी प्राची हैं, यूपी के राज्य मंत्री दिनेश प्रताप सिंह हैं, आंध्र प्रदेश के भाजपा महासचिव विष्णुवर्धन रेड्डी हैं, दिल्ली की सचिव वैशाली पोद्दार हैं। इन सभी ने बॉयकॉट बॉलीवुड ट्वीट किया है और उसे आगे बढ़ाया है। अगर आपने गौर किया होगा तो इसमें कई सारे ऐसे इन्फ्लुएंसर भी थे, जैसे कि विवेक अग्निहोत्री, आनंद रंगनाथन, इस्कॉन के प्रवक्ता राधा रामदास, वेंचर कैपिटलिस्ट आशा मोटवानी। छोटी संख्या में लेकिन महत्वपूर्ण संख्या में अप्रवासी अकाउंट भी बॉयकॉट बॉलीवुड चला रहा था। और ये वे लोग हैं जो हमेशा ऐसे मुद्दों पर एक्टिव हो जाते हैं और फिर अपना नियमित काम करने लगते हैं। वे भी बॉयकॉट बॉलीवुड अभियान जब चला तो काफ़ी एक्टिव हुए और विदेशों से ऐसे ट्वीट किए गए कि हमें हिंदी फिल्में नहीं देखनी चाहिए, हिंदी फिल्मों का विरोध करना चाहिए, हिंदी फिल्मों के खिलाफ काम करना चाहिए। कुछ इन्फ्लुएंसर बहुत ही तेजी से काम करते रहे और वे लगातार ट्वीट करते रहे और ये सभी दक्षिणपंथी समूहों से जुड़े हुए हैं, दक्षिणपंथी सोच के हैं, उसी विचारधारा पर काम करते हैं। उनके लिए Hindi film industry secular industry है और इसकी खिलाफत होनी चाहिए। बॉयकॉट बॉलीवुड एक संगठित अभियान था और इसमें मुस्लिम विरोधी तथ्य दिए जाते थे, मुस्लिम विरोधी बयान दिए जाते थे और उससे जोड़ा जाता था हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री को और बदनाम किया जाता था। आपने गौर किया होगा कि इनमें से कुछ ऐसे भी इन्फ्लुएंसर थे जो टीवी पर भी आते हैं और वहाँ भी वे ऐसी ही बातें करते हैं, ऐसी ही घृणा फैलाते हैं, ऐसे ही हेट स्पीच देते हैं। इन सभी ने लव जिहाद की भी बात की और ऐसे मुस्लिम कलाकारों के नाम लिए या उन पर निशाना साधा जिनकी पत्नियाँ हिंदू हैं, उनको भी इन्होंने टारगेट किया और ढेर सारे ट्वीट किए उनके खिलाफ। सुशांत सिंह राजपूत की आत्महत्या के बाद ही ये सारी घटनाएँ हो रही हैं और देखेंगे आप कि इसमें उनके प्रशंसक, उनके समर्थक और उनका सहारा लेकर उनके कंधे पर बंदूक रखकर गोली चलाने वाले दक्षिणपंथी समर्थक हैं और वे इसे बार-बार लहराते हैं, बार-बार भड़काते हैं, बार-बार आगे बढ़ाते हैं। इन सभी ने गलत सूचनाएँ प्रचारित की और जब उन गलत सूचनाओं को बताया गया कि ये गलत सूचनाएँ हैं, तब भी उन्होंने वे ऐसे ट्वीट नहीं हटाए, ऐसे पोस्ट नहीं हटाए, उन्हें रहने दिया। और ऐसे मामले में क्या होता है कि एक आम यूजर जब आता है और देखता है कि बार-बार उसे वही तथ्य दिख रहे हैं, तो वह उन पर यकीन करने लगता है। उसे लगता है कि शायद यही सच्चाई है, अन्यथा प्लेटफॉर्म इसे हटा चुका होता। आपने यह भी गौर किया होगा कि इसमें ज्यादातर टारगेट बॉलीवुड के ही स्टार बनाए गए, हिंदी फिल्मों के स्टार बनाए गए, दक्षिण के स्टार को कभी निशाना नहीं बनाया गया। और यह भी सच्चाई है, तथ्यात्मक सच्चाई है कि हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में ही बहुत सारे मुसलमान कलाकार काफी लोकप्रिय हैं। ऐसा दूसरा उदाहरण सिर्फ मलयालम सिनेमा में मिलता है, जहां कई सारे कलाकार और निर्देशक मुसलमान हैं। बाकी चाहे तमिलनाडु हो, चाहे कर्नाटक हो, चाहे आंध्र प्रदेश हो, चाहे तेलंगाना हो, वहां इस तरीके के तथ्य सामने नहीं आते। इस तरीके से यह पूरा अभियान चलाया गया और ऐसा चलाया गया, ऐसा बताया गया और इस तरीके से लेख भी लिखे गए, लोगों ने वीडियो बनाए कि बॉयकॉट बॉलीवुड का इतना असर हुआ है कि फिल्मों का बिजनेस कम हो गया है। मैंने बार-बार इस बात को कहा और तथ्य के साथ बताया कि उसका ज्यादा असर नहीं हुआ है। अगर असर हुआ होता तो ब्रह्मास्त्र जैसी फिल्म जिस तरह के से बिजनेस कर रही है, जितना कमा रही है, उतना नहीं कमा पाती। अगर वे कामयाब होते, अगर उनका दर्शकों पर असर होता, तो बॉयकॉट बॉलीवुड एक भ्रमित अभियान है, एक गलतफहमी फैलाने वाला अभियान है, एक घृणास्पद अभियान है और इसे यथा संभव जल्दी से जल्दी खत्म करना चाहिए। और आप अगर कभी गलती से भी उनके साथ चले गए, उनके प्रभाव में आ गए हैं, तो आप खुद का परीक्षण करें, खुद का आत्ममंथन करें और कोशिश करें कि आप सिनेमा से प्रेम करें। फिल्में अच्छी होती हैं, बुरी होती हैं, बुरी फिल्मों की आप भी आलोचना करें। मैं खुद जब रिव्यू करता हूं तो बुरी फिल्मों का समर्थन नहीं करता हूं मैं, लेकिन ऐसा नहीं हो कि आप सिनेमा से ही घृणा करने लगे। सिनेमा बीसवीं सदी में काफ़ी विकसित हुई है और हमारे जीवन का हिस्सा बन चुकी है। हम इसे अपने जीवन के अनिवार्य हिस्से के तौर पर ही रखें, इसे अपने जीवन से बाहर नहीं निकालें। अभी हमें इसकी ज़रूरत है और यह हमारे जीवन में एक राहत की तरह है, हमारे जीवन में एक सुकून की तरह है, हमारे जीवन में यह एक प्रेरणा की तरह है। हम इसे ऐसे ही इसी रूप में रखें। तो ये सारी बातें आपने CineMahaul पर सुनी। जयजीत पॉल को फिर से मैं धन्यवाद देता हूं और उनकी इस मेहनत के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करता हूं कि उन्होंने इस भ्रम को दूर किया, इस गलतफहमी को दूर किया और तथ्य सामने रखे। आप भी जाकर देखें संभव हो तो, और आंख कान खुले रखें, किसी के बहकावे में ना आए, खुद फैसला करें, खुद तय करें कि आपको क्या करना है। आप CineMahaul देख रहे हैं, लगातार हमसे जुड़े हुए हैं, आप इसे सब्सक्राइब करते हैं, पहली बार आते हैं तो फिर लाइक भी करते हैं, कमेंट भी करते हैं। और मैं चाहूँगा कि जो लोग सब्सक्रिप्शन ले चुके हैं वे अपने दोस्तों को बताएं। मैं तो इस दशहरे में आपसे 10-10 ऐसे सब्सक्राइबर की मांग कर रहा हूं जो आपके परिचित हैं, जो आपके परिजन हैं, जो आपके मित्र हैं, जो आपके दोस्त हैं। तो आप देंगे ना समर्थन। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद। देखते रहें CineMahaul.